हेलो दोस्तों, मैं हूं अली जो कि अनअकैडमी पे एक वेरीफाइड एजुकेटर हूं। आप सभी का Haidari study point YouTube channel पे स्वागत करता हूं। अगर आप लोग सीटेट, UPTET या फिर किसी भी राज्य की शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो Haidari Study Point को यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आपको उर्दू के सभी स्टडी मटेरियल आसानी से दस्तयाब हो जाएंगे। आज के अपने इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UPTET उर्दू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जेंडर यानी कि जिन्स के बारे में, जिसको हम लोग मुज़क्कर और मुअन्नस भी कहते हैं। हमारा ये लेसन पेश किया जा रहा है एम अली के ज़रिए। मुझे लाइक, शेयर, रेट और रिकमेंड ज़रूर करें। और अगर अनअकैडमी पे मुझको नहीं फॉलो किया है तो लर्निंग ऐप अनअकैडमी का डाउनलोड करके एम एम अली सर्च करके मुझे फॉलो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि जिन्स के लिहाज से इस्म की कितनी किस्में होती हैं। तो दो किस्में होती हैं जिन्स के लिहाज से इस्म की। पहली जो है वो है मुज़क्कर, जिसको हम लोग मैस्कुलिन जेंडर कहते हैं, और दूसरी है मुअन्नस, जिसको हम लोग फेमिनिन जेंडर कहते हैं। तो मुज़क्कर क्या होता है? वह इस्म जो नर के लिए इस्तेमाल हो उसको हम लोग मुज़क्कर कहते हैं। नर जाति के लिए जो नाउन यूज़ होते हैं उनको हम लोग मैस्कुलिन जेंडर कहते हैं। जैसे मैं कहूँ लड़का, घोड़ा, मुर्गा, शेर, तो ये सभी क्या हैं? ये सभी मुज़क्कर हैं। अब बात करेंगे मुअन्नस की, तो वह इस्म जो मादा के लिए इस्तेमाल होते हैं उनको हम लोग मुअन्नस कहते हैं। जैसे मैं कहूँ लड़की, लड़का मुज़क्कर है उसका मुअन्नस क्या हो जाएगा? लड़की। इसी तरह घोड़ा का मुअन्नस घोड़ी, मुर्गा का मुअन्नस मुर्गी और शेर का मुअन्नस शेरनी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने मुज़क्कर और मुअन्नस जान लिया। अब बात करेंगे इसकी किस्मों की, यानी कि अक़साम तज़कीर व तानीस की बात करेंगे। काइंड्स ऑफ जेंडर को जानेंगे। तो काइंड्स ऑफ जेंडर भी दो होते हैं। पहला जो है वो तज़कीर व तानीस हकीकी है और जो दूसरा है तज़कीर व तानीस गैर हकीकी है। अब तज़कीर व तानीस हकीकी क्या होता है ये जान लेते हैं। तो जिस जानदार के मुकाबले में उसकी मादा और मादा के मुकाबले में उसका नर हो उसे हम लोग तज़कीर व तानीस हकीकी कहते हैं। यानी कि कोई भी जानदार हो अगर वो नर हो और उसके मुकाबले में उसकी मादा हो, या फिर वो मादा हो और उसके मुकाबले में उसका नर हो, तो उसे तज़कीर व तानीस हकीकी कहा जाता है। जैसे घोड़ा, घोड़ा क्या है? जानदार है और उसके मुकाबले में उसका जो मुअन्नस है वो घोड़ी है, तो घोड़ा घोड़ी ये क्या हो जाएगा? तज़कीर व तानीस हकीकी हो जाएगा। इसी तरह गाय की बात करें तो ये मुअन्नस है और उसका अपोजिट जेंडर यानी कि उसका मुज़क्कर क्या हो जाएगा? बैल हो जाएगा। तो गाय और बैल ये भी क्या है? तज़कीर व तानीस हकीकी है। इसी तरह मर्द औरत, मुर्गा मुर्गी, शेर शेरनी, बकरा बकरी, शौहर और बीबी, ये सभी तज़कीर व तानीस हकीकी हो जाएंगे। जो दूसरी किस्म है इसकी वो है तज़कीर व तानीस गैर हकीकी। अब ये क्या होता है? तो जो इस्म बेजान हो उनकी तज़कीर व तानीस को हम लोग गैर हकीकी कहते हैं। यानी कि जो निर्जीव हो, नॉन लिविंग हो, उनके हम लोग जेंडर को क्या कहते हैं? गैर हकीकी कहते हैं। जैसे मैं कहूँ घड़ी, घड़ी क्या है? बेजान चीज़ है, उसका जो मुअन्नस हो जाए, मुज़क्कर हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा? घंटा हो जाएगा। तो घड़ी घंटा क्या हो जाएगा? तज़कीर व तानीस से गैर हकीकी हो जाएगा। इसी तरह जूता और उसकी जो मुअन्नस होगी जूती, तो जूता जूती, खुरपा खुरपी वगैरह सभी तज़कीर व तानीस से गैर हकीकी कहलाएंगे। यहाँ पे एक नोट है, वो भी पढ़ लेते हैं। कभी कभी क्या होता है, बेजान चीज़ों को उनकी छोटाई या बड़ाई ज़ाहिर करने के लिए भी मुज़क्कर या मुअन्नस का सीगा इस्तेमाल करते हैं। यानी कि कोई भी नॉन लिविंग थिंग है उसको छोटा या फिर बड़ा ज़ाहिर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मुज़क्कर या फिर मुअन्नस का सीगा इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं कहूँ पलंग, इसको मैं छोटा कर दूँ, छोटा ज़ाहिर करूँ तो कहूँगा पलंगड़ी, तो पलंग का मुअन्नस क्या हो जाएगा? पलंगड़ी हो जाएगा। इसी तरह पहाड़ से पहाड़ी, टोकरा से टोकरी, खाट से खटोला, घंटा से घंटी और जूता से जूती। तो उम्मीद करता हूँ ये सभी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब हम लोग बात करेंगे मैस्कुलिन से फेमिनिन जेंडर बनाने के कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स की, यानी कि मुज़क्कर से मुअन्नस बनाने की क्या-क्या नियम है उनको जानेंगे। जो पहला है वो ये है कि कुछ अरबी की कुछ अरब, कुछ अरबी लफ्ज़ की मुअन्नस बनाने के लिए उनके आखिर में आम तौर से हा का इजाफ़ा किया जाता है। बहुत आसान है, किसी भी अरबी लफ्ज़ का अगर आपको मुअन्नस बनाना है बस उसमें हे को जोड़ दीजिए। जैसे मुअल्लिम, मुअल्लिम मीन्स टीचर, तो इसका हमें मुअन्नस बनाना है तो क्या करेंगे, मुअल्लिम की मीम में हे जोड़ देंगे, यानी कि मुअल्लिमा हो जाएगा। तो मुअल्लिम का मुअन्नस क्या हो गया, मुअल्लिमा। इसी तरह जमील, जमील मीन्स खूबसूरत, इसका मुअन्नस बनाना है, हे जोड़ दीजिए लाम में तो क्या हो जाएगा, जमीला हो जाएगा। इसी तरह आबिद यानी कि इबादत करने वाले, उसका अपोजिट हो जाएगा, उसका मुअन्नस हो जाएगा आबिदा। इसी तरह नाजिम का नाजिमा, साजिद का साजिदा, आकिल यानी कि अक्लमंद का हो जाएगा आकिला। क्या कर रहे हैं हम लोग, लास्ट में बस ही को जोड़ दे रहे हैं। इसी तरह कातिल से कातिला, मोहतरम से मोहतरमा, अकील से अकीला, वारिस से वारिसा। तो हम लोग अरबी के अल्फाज में मुअन्नस बनाने के लिए आखिर में हे जोड़ सकते हैं। अगला जो नियम है वो ये है कि अगर हिंदी लफ्ज़ों से बने मुज़क्कर, उस इस्म के आखिर में अगर कोई भी हिंदी लफ्ज़ है और वो मुज़क्कर है तो इस्म के आखिर में अलिफ़ या हे है तो उसका मुअन्नस बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, अलिफ़ या हे को हटाकर आम तौर से ये लगा देते। कोई भी लफ्ज़ है उसके आखिर में अगर अलिफ़ या फिर हे है तो अलिफ़ या हे को हटाइए और लास्ट में ये लगा दीजिए। जैसे मैं कहूँ घोड़ा, घोड़ा आपको दिख रहा होगा अलिफ में, अलिफ लास्ट में है, घोड़ा के लास्ट में क्या है, अलिफ है, तो अलिफ को हटाइए, ये को जोड़ दीजिए, क्या हो जाएगा? घोड़ी हो जाएगा। तो यहाँ से हमने घोड़ा का मुअन्नस बना लिया घोड़ी। इसी तरह बूढ़ा में भी अलिफ है लास्ट में, अलिफ को हटाइए, उसमें ये जोड़ दीजिए तो बूढ़ा का क्या हो जाएगा? बूढ़ी। इसी तरह दादा का दादी, लंगड़ा का लंगड़ी, अंधा का अंधी, बेटा का बेटी, मुर्गा का मुर्गी, बकरा का बकरी, गधा का गधी, भतीजा का भतीजी हो जाएगा। सिर्फ हम लोग अलिफ या फिर हे को हटाएंगे और उसके आखिर में हम लोग जोड़ देंगे ये को, तो मुज़क्कर से मुअन्नस बन जाएगा। अगला जो नियम है वो ये कह रहा है कि पेशा और ज़ात के लिहाज से ज़ैल में कुछ मुज़क्कर और मुअन्नस लिखे गए हैं, यानी कि पेशा और ज़ात के लिहाज से कुछ मुअन्नस यहाँ पे आपको लिखे गए हैं। मुज़क्कर से मुअन्नस बनाने का कोई भी कायदा कुल्लिया नहीं है, यानी कि कोई इसका पर्टिकुलर रूल नहीं है। अमूमन मुज़क्कर के आखिर में हम लोग क्या करते हैं, आखिरी हर्फ को हटाकर नून लगा देते हैं। अब देखिए कोई भी पेशा और ज़ात है और उसका हमको मुअन्नस बनाना है तो उसके लिए कोई पर्टिकुलर रूल नहीं है। हम लोग क्या करेंगे, आखिर में नून लगा देंगे। जैसे मैं कहूँ नाग, इसका हमें मुअन्नस बनाना क्या कर देंगे, नून को जोड़ देंगे, बन जाएगा नागिन। धोबी है, इसका हमें बनाना है मुअन्नस, ये को हटाएंगे, उसमें नून को जोड़ देंगे तो धोबिन हो जाएगा। इसी तरह माली से मालिन, जोगी से जोगिन, दर्जी से दर्जिन और तेली से तेलिन, कसाई से कसाइन, चमार से चमारिन हो जाएगा। तो हमने क्या किया, अंत में बस नून को जोड़ दिया, इसका कोई भी कायदा कुल्लिया नहीं है। अगला जो रूल है वो ये है कि कुछ अस्मा ऐसे होते हैं जिनके मुज़क्कर जिनके मुज़क्कर के आखिर में ये नी अनी लगा देने से उनका मुअन्नस बन जाता है। यानी कि आप क्या करेंगे, आखिर में बस आप ये लगाइए, नी लगाइए या फिर अनी लगा दीजिए, तो इससे मुज़क्कर से मुअन्नस बन जाएगा। जैसे भूत है ना, इसके आखिर में आप नी लगा दीजिए, क्या हो जाएगा, भूतनी। इसी तरह कबूतर है, इसके आखिर में आप ये लगा दीजिए, क्या बन जाएगा, कबूतरी। इसी तरह फ़कीर का फ़कीरनी, हिरन का हिरनी, डॉक्टर का डॉक्टरनी, शेर का शेरनी, महतर का महतरानी और देवर का देवरानी, डोम का डोमनी, मोर का मोरनी, तीतर का तीतरी, सैयद का सैदानी, उस्ताद का उस्तानी और पठान का पठानी हो जाएगा। अगला जो नियम है वो ये कह रहा है कि बाज़ मुज़क्कर अस्मा के आखिर में मामूली सी तब्दीली करके या बग़ैर तब्दीली किए या बढ़ाने से मुज़क्कर लफ्ज़ का मुअन्नस बन जाता है। यानी कि आखिर में आप मामूली सी तब्दीली कीजिए, मामूली सा चेंज कीजिए या फिर बस सिर्फ या बढ़ा दीजिए, तो उससे आपका मुज़क्कर से मुअन्नस बन जाएगा। जैसे कुत्ता है ना, इसका आपको मुअन्नस बनाना है, आप उसको कर दीजिए कुतिया। इसी तरह बंदर है, आखिर में या जोड़ जोड़ दीजिए, क्या बन जाएगा, बंदरिया। मुज़क्कर से मुअन्नस हो रहा है ना, चूहा, इसका हो जाएगा मुअन्नस चूहिया। तो।